हेलो गाइस, कैसे हो आप सब? आशा करता हूँ गाइस आप सब काफ़ी अच्छे होंगे, मस्त होंगे। सो गाइस, अभी फ़िलहाल में गणित दिवस आ रहा है, ठीक है। तो गाइस मैंने सोचा कि आप लोगों को एक स्पीच अच्छा सा तैयार करके दे दूँ। गाइस गाइस स्पीच में बहुत सारे लोग रामानुजन के जीवनी के बारे में बताएंगे, ठीक है। तो लेकिन गाइस हम लोग आज की इस भाषण में कुछ इंटरेस्टिंग और कुछ अलग सबसे हटकर हम लोग कुछ देखने वाले हैं। यानी कि गाइस हम लोग रामानुजन के जीवन से जुड़ी कुछ वैसे पहलुओं का जिक्र करेंगे अपने भाषण में, जो कि काफ़ी रोचक है और जिसे लोग काफ़ी सुनने के बाद अचंभित हो, हो जाएंगे, ठीक है। चलिए हम लोग देखते हैं किस तरह से हम लोग मैंने ये भाषण को लिखा है हिंदी में, ठीक है। जिसमें लिखा हुआ गाइस कि आदरणीय प्रधानाचार्य जी, समस्त शिक्षकगण, सीनियर जूनियर और मेरे प्यारे सहपाठियों, सर्वप्रथम आप सभी को राष्ट्रीय गणित दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं एवं महान भारतीय गणितज्ञ श्रीनिवास रामानुजन के चरणों में वंदन करता हूँ। यह मेरे लिए गौरव की बात है जो हमें यहाँ कुछ बोलने का मौका मिला, ठीक है। अब गाइस हम लोग नेक्स्ट अब है कि मैं आप लोगों के समक्ष महान भारतीय गणितज्ञ श्रीनिवास रामानुजन के जीवन के उन पहलुओं का जिक्र करने जा रहा हूँ जो वाकई में हमें बार बार सोचने पर मजबूर कर देता है। एक ऐसा व्यक्ति जो सिर्फ 12 वर्ष की उम्र में ही बिना औपचारिक शिक्षा के मैथमेटिकल थ्योरम यानी गणित के सूत्र की खोज शुरू कर दिया हो, जो सिर्फ 32 वर्ष के अपने छोटे से जीवन में गणित के करीब 3900 सिद्धांत बनाए, जिसे शुद्ध गणित की भाषा में आइडेंटिटीज और इक्वेशंस कहते हैं। इनमें से कई सिद्धांत रिजल्ट तो सही देते हैं, परंतु उसके प्रोसेस पर अभी भी रिसर्च जारी है। रामानुजन के विचारों की श्रेष्ठता यही है कि वह अपने वक्त से बहुत आगे की सोचते थे। वर्ष 1919 में उन्होंने एक सिद्धांत की खोज की जिसे मॉक थीटा फंक्शन कहते हैं। यह असंख्य होने वाली गणना यानी इनफाइनाइट कैलकुलेशन वाली समस्या को सुलझाने में काम आता है। लंबे समय तक इसे समझने के लिए दुनिया भर के वैज्ञानिक मेहनत करते रहे और वर्ष 2002 में पता चला कि ब्रह्मांड की सबसे बड़ी पहेली कहे जाने वाले ब्लैक होल को समझने के लिए मॉक थीटा फंक्शन का प्रयोग ही जरूरी है। यानी रामानुजन अपने समय से तिरासी वर्ष आगे चल रहे थे। अब इस फंक्शन का इस्तेमाल ऐसी चीज़ की गणना के लिए भी किया जा रहा है जिसकी ग्रोथ पैटर्न समझ में ना आ रहा हो। जैसे कैंसर हो जाने पर शरीर में कोशिकाओं की वृद्धि रैंडम होती है, यानी पता ही नहीं चलता कि कैंसर किस तरह से फैल रहा है। ऐसे में इसका इलाज बहुत कठिन होता है, परंतु अब रामानुजन के इस फार्मूला से यह तय किया जाता है कि कैंसर पेशेंट को कब और कितना दवाई दी जाए। इससे यह साबित होता है कि रामानुजन का योगदान न कि केवल गणित के कार्य गणित और कार्यशाला के क्षेत्र में बल्कि चिकित्सा के क्षेत्र में भी काफ़ी महत्वपूर्ण योगदान निभाई है।
ब्रिटेन के प्रोफेसर हार्डी रामानुजन को दुनिया का सबसे महान गणितज्ञ मानते थे और कहा जाता है कि उन्होंने दुनिया के प्रतिभावान व्यक्तियों को 100 नंबर के पैमाने पर आंका था और इस लिस्ट में उन्होंने खुद को सिर्फ 100 में से 30 नंबर दिए, जबकि रामानुजन को 100 में से 100 नंबर दिए थे। यह वाकई में हैरान करने वाली बात है कि आज हम सभी के पास कैलकुलेटर से लेकर के कंप्यूटर तक सब कुछ है, कोचिंग है, ऑनलाइन क्लासेस हैं, फिर भी हमें गणित से डर लगता है, जबकि रामानुजन ने इन सुविधाओं के बिना ही बिल्कुल सटीक गणना करना सीख लिया था और गणित के क्षेत्र में काफ़ी योगदान भी दिया। इस तरह के रामानुजन के जीवन से जुड़े अनेक घटना हमें अनेकों संदेश देता है और यह भी बताता है कि समस्याओं से डरना नहीं बल्कि उसे हल करने के तरीका खोजना चाहिए। आशा करता हूँ दोस्तों कि यह भाषण आपको काफ़ी अच्छा लगा होगा। अगर इसमें कुछ इम्प्रूवमेंट होगा तो आप हमें ज़रूर कमेंट करके बताएं और अगर यह अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। जय हिंद, जय भारत।